पहली वीडियो में हमने चर्चा करी थी कि भारत की raw पाकिस्तान के बारे में क्या क्या जानती है। आज इसी सीरीज़ को आगे चलाते हुए हम ये जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करेंगे छोटे छोटे वीडियोस के तहत कि पाकिस्तान की हुकूमत चलाने वाले विभिन्न प्रकार के जो व्यक्ति थे, मोहम्मद अली जिन्ना से लेकर आज शहबाज शरीफ तक, इनके बारे में भारत की खुफिया संस्थाएँ क्या क्या जानती हैं। कुछ ऐसे छोटे छोटे दिलचस्प फैक्ट्स जो जनरली आपको ईजीली पब्लिक मीडिया या पब्लिक डोमेन में नहीं मिलेंगे, हम उनके बारे में इन वीडियोस के तहत चर्चा करेंगे। आपको पता है कि 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत का बंटवारा करके पाकिस्तान जैसे देश को बनाया गया और उस समय पाकिस्तान जब बन गया, एक बात बड़ी दिलचस्प थी कि पाकिस्तान के बनने के बाद पाकिस्तान से ब्रिटिश हुकूमत एकदम से नहीं गई। भारत में जैसे ही आज़ादी मिली भारत को तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ब्रिटिश का प्रेजेंस भारत से ख़त्म हो गया। वो अलग बात है कि ब्रिटिश अपने एजेंट्स भारत में छोड़ गए थे और वो एजेंट्स बहुत समय तक उन्होंने भारत की राजनीति को चलाया भी। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ब्रिटिश का डायरेक्ट प्रेजेंस अगर हम बात करें तो वो पाकिस्तान में फरवरी 1948 तक था। फरवरी 1948 में ही ये बात बोली जाती है कि पाकिस्तान से ब्रिटिश हुकूमत का फाइनल रवाना हुआ। और तो और जो ब्रिटिश की आखिरी रेजिमेंट थी मिलिट्री की, जो उस समय फरवरी 1948 में फाइनली गई, वो थी second Black Watch Royal Highland Regiment. Second Black Watch Royal Highland Regiment जो है, ये भारत के अंदर सबसे पुरानी रेजिमेंट थी जो सबसे पहले आई थी। और उसके बाद बहुत लंबे समय तक ये भारत में रही। बंटवारे के बाद ये पाकिस्तान की ओर चली गई। और तो और पाकिस्तान में इसने फरवरी 1948 तक अपना दबदबा बनाए रखा। जब फरवरी 1948 में second Black Watch Royal Highland Regiment रवाना होने के लिए तैयार हो रही थी तो उस समय उसके सैनिक एक परेड कर रहे थे कराची में। उस परेड के दौरान मोहम्मद अली जिन्ना को परेड की तरफ से सैल्यूट दिया जा रहा था और वो सैल्यूट देखकर मोहम्मद अली जिन्ना की तरफ से एक टिप्पणी आई और वो टिप्पणी ये थी कि मैं अपने जीवन में कभी सोच नहीं सकता था कि मुझे ब्रिटिश हुकूमत की तरफ से एक सलामी मिलेगी। ये स्टेटमेंट बड़ा महत्वपूर्ण है। 1948 का ये स्टेटमेंट, जिन्ना का ये स्टेटमेंट कि मैं कभी जीवन में आशा नहीं कर सकता था कि मुझे ब्रिटिश हुकूमत की तरफ से या ब्रिटिश सैनिकों की तरफ से सलामी मिलेगी, ये उस देश और उस देश की आइडेंटिटी के बारे में बहुत कुछ बताता है। ये बताता है कि किस तरीके से वो देश क्रिएट होने के बावजूद भी उस देश को अपने ही ऊपर कोई कॉन्फिडेंस नहीं था, जो इतनी छोटी सी बात को इतना बड़ा बना दे कि उनको ऐसा लगे कि एक सल्यूट मिल रहा है, जो वो सल्यूट उसके लिए एक बहुत बड़ी चीज़ है, जिसकी वजह से जो मोहम्मद अली जिन्ना, जिसको कायदे आज़म कहा जाता था, जिसने उस डिटर्मिनेशन के लिए वो देश बनाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी, यदि अगर उस व्यक्ति को आप सोचिए कि अगर इतनी छोटी सोच वो रखे तो उससे उस देश का इतिहास समझने में आज हमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए। सबसे बड़ी बात यह है कि जिन्ना, जिसकी फ़ोटो गांधी की तरह आज की डेट में पाकिस्तान के हर सरकारी अफसर ऑफिस में, हर सरकारी अधिकारी के कमरे में टंगी होती है। उसके बारे में एक दिलचस्प बात यह भी है कि जब वो भारत में हुआ करता था तो उस समय भारत में वो बेसिकली एक अपने से आधी उम्र की औरत से प्यार करता था और वो उस प्यार में इतना डूबा हुआ था कि जिन्ना दो चीज़ें अक्सर बोला करता था। सबसे पहले वो बोलता था कि बहुत ही चुनिंदा लोग होते हैं जिनको अल्लाह इतना मेहरबान होता है कि ऐसी औरत से प्यार करने का मौका दे। और तो और दूसरी सबसे बड़ी बात, जिन्ना ये तक बोला करता था कि ये औरत का प्यार हर एक मर्द के लिए नहीं होता। और जब बारी आई जिन्ना की बंटवारे के बाद की उसको कराची जाना पड़ा तो उस समय इस औरत ने उसके साथ जाने के लिए मना कर दिया। उसने मना कर दिया कि मैं आपके साथ कराची नहीं जाऊंगी। और इस बात को लेके जिन्ना उस समय उस औरत के घर में बहुत रोया। इतना रोया कि ऐसा मानते हैं कि जिन्ना जब अपनी जर्नी करके भारत से निकल के कराची की ओर भी जा रहा था तो पूरे रास्ते उसकी आंखों में नमी थी और वो इस पॉइंट को भूल नहीं पाया कि भाई उसके साथ वो उससे आधी उम्र की औरत जिससे वो गहरा प्यार करता था वो उसको भारत में ही छोड़ के चली गई। अच्छा, सबसे बड़ी बात, आज की डेट में पाकिस्तान के बारे में हम एक बड़ी दिलचस्प चीज़ जानते हैं कि जिन्ना क्योंकि 1948 में उसकी देहांत हो गया, उसके देहांत होने के बाद बहुत लंबे समय तक पाकिस्तान में इंस्टेबिलिटी रही और स्टेबिलिटी लाने वाला जो अगला सबसे महत्वपूर्ण रूलर जिन्ना के बाद था वो और कोई नहीं बल्कि अयूब खान था। लेकिन अयूब खान से पहले और जिन्ना के बाद बीच में एक बड़ा इंपॉर्टेंट बंदा था जिसने पाकिस्तान के ऊपर कंट्रोल किया था एक सिविलियन लेवल पर, और उसका नाम था इस्कंदर मिर्ज़ा। इस्कंदर मिर्ज़ा जो है वो मीर जाफ़र के परिवार को बिलोंग करता था। मीर जाफ़र वही मीर जाफ़र है जो बेसिकली प्लासी की बैटल में जाना जाता था, और उस प्लासी की बैटल वाला मीर जाफ़र के परिवार का एक डिसेंडेंट जिसका नाम था इस्कंदर मिर्ज़ा, वो बंदा बेसिकली उस समय जिन्ना के बाद अयूब खान से पहले पाकिस्तान को कंट्रोल करता था। दूसरी सबसे बड़ी बात, अयूब खान जब उसने इवेंचुअली पाकिस्तान के ऊपर अपना कंट्रोल पाया, उस कंट्रोल के बाद उसने इस्कंदर मिर्ज़ा को सिर्फ हटाया नहीं, हटाकर सबसे पहले उसको लंदन भेज दिया। लंदन भेजने के बाद सबसे बड़ी बात यह है कि इस्कंदर मिर्ज़ा लंदन में जब रहा उसकी मृत्यु भी वहीं हो गई। और तो और अयूब खान इतना गिरा हुआ किस्म का आदमी था कि आप सोचिए कि इस्कंदर मिर्ज़ा जिसने पाकिस्तान के अंदर एक समय पे जिन्ना के बाद उस सोसाइटी को रूल भी किया था, अयूब खान ने इस इस्कंदर मिर्ज़ा को वापस उसकी लाश को लाकर उसको एक रॉयल दफन करने के लिए भी सेरेमनी नहीं ऑर्गेनाइज करी थी। मरने के बाद ये परिस्थिति हुई थी इस्कंदर मिर्ज़ा की कि इस्कंदर मिर्ज़ा को एक कब्र में डालकर लंदन में ही दफन कर दिया गया था। खैर, क्योंकि इस्कंदर मिर्ज़ा उस समय बगल में पाकिस्तान के जो देश ईरान था उसके शाह से बहुत क्लोज रिश्ता रखता था, तो ऐसी परिस्थिति को देखकर उस समय जो ईरान के शाह थे उस ईरान के शाह ने इवेंचुअली ये लंदन को रिक्वेस्ट करा, ब्रिटिश हुकूमत को रिक्वेस्ट करा और उनको बोला कि इस्कंदर मिर्ज़ा की कब्र से उसकी लाश निकाल कर हमें दी जाए। इस्कंदर मिर्ज़ा की लाश इवेंचुअली ईरान आई और ईरान में उसको एक रॉयल स्टेट बरियल भी मिला। ये चीज़ उसको जो पाकिस्तान में मिलनी चाहिए थी, उस समय नहीं मिली। आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगाइए कि पाकिस्तान की हुकूमत उस समय से किस प्रकार से अपने रूलर्स को ट्रीट करती थी। ये एक इंडिकेशन पाकिस्तान के फ्यूचर के अंदर भी हमें एक इंसाइट देता है। और तो और, जब अयूब खान ने फाइनली अपना रूल पाकिस्तान में बना लिया तो उस समय दो तीन चीज़ें बड़ी दिलचस्प हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि अयूब खान अपने आप को एक बड़ा ही अहंकारी व्यक्ति मानता था। वो तो कई बार जब ब्रिटिश के CIA के अधिकारी आते थे तो उनसे बातचीत के दौरान उनको ऐसी बात करता था कि जिससे मेरे को लगता है कि जब वो अधिकारी रात को अपने होटल या अपने एम्बेसी के कंपाउंड में जाते होंगे तो वो भी रात को बोतल वोतल लेके बैठ के उस समय हँसते होंगे कि ये किस प्रकार का नमूना है। अयूब खान CIA के अधिकारियों को, ब्रिटिश के जो M I five M I six के अधिकारी होते थे, उनको जब भी मुलाकात करता था, उनको मुलाकात करके हर बार अक्सर ये बोला करता था कि पिछले पचास से सौ सालों में अयूब खान से बड़ा कोई मुसलमान लीडर जो है पूरे विश्व तौर पर पैदा ही नहीं हुआ। वो अपने आप को इतना अहंकारी मानता था कि भाई वो कहता था कि पूरे मुसलमान युग में, पूरे इस्लामिक देशों के अगर आप रूलर्स को देखें तो उन सारे रूलर्स को देखने के बाद अयूब खान कहता था कि भाई पिछले पचास से सौ सालों में मेरे से बड़ा ग्रेटेस्ट रूलर इस दुनिया में कोई पैदा ही नहीं हुआ। एक अपने ही अहंकार में अपने आप को ही इतना बड़ा अहंकारी रूलर मानना और अपने आप को सेल्फ प्रोक्लेम करके ग्रेट मानना, ये दिखाता है कि पाकिस्तान के जो रूलर्स थे वो अवाम से कितने डिसकनेक्टेड थे। सबसे बड़ी बात यह है कि उसने एक बार तो ये बात बोली जाती है कि अमेरिका के CIA के अधिकारियों को एक सजेशन ये भी दिया कि क्योंकि पाकिस्तान में वो सबसे बड़ा रूलर है और इस्लामिक वर्ल्ड का भी वो अपने आप को सबसे बड़ा रूलर मानता था, तो उसने तो पाकिस्तान के अंदर रहते हुए अमेरिका को एक बार ये सजेशन देते हुए बोला कि भाई हम तो चाहते हैं कि पाकिस्तान में एक मोनार्की आ जाए जिसमें मैं पाकिस्तान का बादशाह बन जाऊँ, और इस प्रपोजल को वो कहता है कि मैं बहुत सीरियसली कंसिडर भी कर रहा हूँ। लेकिन जाहिर सी बात है कि वो बादशाह बनने का उसका ख्वाब सिर्फ ख्वाब ही रह गया और वो कभी इस प्रकार का बादशाह बन ही नहीं पाया। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि अगर हम अयूब खान के बारे में देखें तो उस समय अयूब खान के बारे में जो भारत की खुफिया एजेंसीज थीं उनको एक बड़ी दिलचस्प बात पता चली इस बंदे के बारे में। अयूब खान का परसेप्शन भारत को लेके जाहिर सी बात है बहुत नेगेटिव था। अयूब खान अक्सर ये बात बोलता था कि जो भारतीय लोग हैं वो एक प्रकार के डिजीज्ड लोग हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि वो इनको सिर्फ डिजीज्ड लोग ही नहीं मानता था, वो तो कहता था कि ये जो हिंदूज हैं, ये हिंदू एक कोई संघ नहीं है, ये हिंदू कोई एक रिलीजन नहीं है, हिंदू एक बीमारी है। अयूब खान का मानना कि हिंदुस्तान कोई देश नहीं है, अयूब खान का मानना कि हिंदुस्तान में जो लोग रहते हैं और हिंदू जो यहाँ के लोग हैं वो किसी प्रकार की कोई जनता नहीं बल्कि एक प्रकार के बीमार लोग हैं।
इस पर्टिकुलर परसेप्शन से भी हमें ये समझ आता है कि अयूब खान के मन में कितना जहर भारत को लेकर भरा हुआ था। और तो और 1965 की बात है कि 1965 में जब भारत और पाकिस्तान की जंग हो रही थी तो उस समय अयूब खान का जो विदेश मंत्री था, वो था जुल्फ़िकार अली भुट्टो। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो अक्सर उस समय अयूब खान को ये बात बोला करता था, क्योंकि अयूब खान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के अंदर दोनों में कॉमनैलिटी ये थी कि दोनों का परसेप्शन भारत को, भारतीयों को और हिंदुओं को लेके सेम था। इनफैक्ट उस समय फॉरेन मिनिस्टर जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो है, वो अयूब खान को कई बार ये बात बताया करता था कि सुनिए, ये जो भारतीय हैं ना, ये जितना मर्जी हमसे लड़ने की कोशिश कर लें। 1965 की जंग के दौरान एक मीटिंग में तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अयूब खान को ये तक बोल दिया कि आप फ़िक्र मत करिए, क्योंकि ये जो हिंदू हैं और ये जो हिंदू आर्मी है, ये कुछ भी हमारा नहीं उखाड़ पाएगी और ये बॉर्डर के पार तो आ ही नहीं सकती। और सबसे बड़ी दिलचस्प बात यह है कि 1965 की जंग में जब लाल बहादुर शास्त्री जी प्रधानमंत्री थे, उस समय भारत की सेना को एक कमांड दे दिया गया था कि पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। और वो जवाब भी इस प्रकार का था कि एक छोटे से बैटल के सीन के दौरान 1965 की जंग के दौरान जो एक छोटी बैटल चल रही थी, उसमें भारत की सेना ने बॉर्डर पार कर कर लाहौर में अपनी एंट्री कर ली, लाहौर में तिरंगा फहराया। और सबसे बड़ी बात, जब वो लाहौर में लाहौर कैंटोनमेंट की ओर बढ़ने लगे तो लाहौर कैंटोनमेंट में प्रिपरेशन कुछ इस प्रकार की थी कि भारत के सैनिक जब लाहौर कैंटोनमेंट के अंदर पहुंचे तो पाकिस्तान के उस समय सैनिक कसरत कर रहे थे, उठक बैठक कर रहे थे और दौड़ लगा रहे थे। ये तो उस समय पाकिस्तान की आर्मी की प्रिपेयर्डनेस थी कि वो इस ख्वाब में बैठे थे कि जंग भी चल रही है लेकिन इस जंग में भारत हमारा कुछ नहीं उखाड़ पाएगा। तो हमने उनको बता दिया कि आपकी टेरिटरी के अंदर घुस के तिरंगा फहराना हमारे लिए कोई बहुत बड़ा कठिन काम नहीं है। और ये चीज़ से अब आपको ये समझ आ जाना चाहिए कि इस पर्टिकुलर इंसिडेंट के बाद अयूब खान इतना बुरा परेशान हुआ कि उसको एक मजबूरन एक टिप्पणी अमेरिकन्स को कई बार देनी पड़ी। हमारे अमेरिकन साथियों ने हमारे को एक बात हमारे को ये बताई कि अयूब खान ने उस समय अमेरिका की CIA को ये बात बोली थी कि 1965 की जंग में तो हम सिर्फ जो पाँच मिलियन कश्मीरी लोग हैं उन कश्मीरियों के लिए बेसिकली एक लड़ाई लड़ रहे थे, लेकिन इन कश्मीरियों के लिए लड़ाई लड़ने के चक्कर में हम 100 मिलियन पाकिस्तानियों को एट स्टेक लेके आ गए। और तो और अयूब खान ने ये बात बोली उस समय CIA को कि आने वाले फ्यूचर में पाँच मिलियन कश्मीरी लोगों के लिए कभी ज़िंदगी में मैं सौ मिलियन कश्मीरी लोगों, सौ मिलियन पाकिस्तानी लोगों को स्टेक पे नहीं लाऊंगा। ये स्टेटमेंट बड़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जो असेसमेंट अयूब खान का था कि पाँच मिलियन कश्मीरियों के फेवर में कुछ करने के लिए सौ मिलियन पाकिस्तानियों को एक्सपोज करना हमारे फेवर में नहीं है, ये 1971 में दोबारा आएगा जब ईस्ट पाकिस्तान में जंग होगी। तो पाकिस्तान के अंदर एक साइक्लिकल पैटर्न देखने को मिला। और सबसे बड़ी बात, अयूब खान जो एक अहंकार में रहता था, 1965 की जंग के बाद उसका सारा का सारा अहंकार खत्म हुआ। धन्यवाद।